So guys welcome back to another comparison video और इस वीडियो में कंपेयर करने वाला हूँ Redmi Note 13 Pro Plus versus Moto Edge 40। इन दोनों फ़ोन को मैं कंपेयर करने वाला हूँ। अगर आपको इन दोनों में से कोई फ़ोन बाय करना है और देखना चाहते हो यार कि कौन सा फ़ोन अच्छा है, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। इसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और कौन सा फ़ोन अच्छा है ये इस वीडियो के लास्ट तक पता चल जाएगा। मैं हूँ वसीम और आप देख रहे हैं influencer Waseem YouTube channel. Channel पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं इस कंपैरिजन को। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ यहाँ पर इन दोनों के display की, तो देखिए दोनों में थ्री डी कर्व display मिलता है। और Redmi Note 13 Pro Plus की अगर मैं बात करूँ तो इसमें एक ओलेड display है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का इसमें आपको रिफ्रेश रेट मिलता है और P P I four fifty three P P I पर बेस्ड है, H D R ten plus supported है और एटीन हंड्रेड निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है redmi note 13 pro plus में। Moto Edge 40 की अगर मैं बात करूँ तो देखिए इसमें POLED display मिलता है सिक्स पॉइंट फाइव फाइव इंचेस में और इसमें भी कर्व display है और H D R ten plus supported है और वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का इसमें आपको रिफ्रेश रेट मिल जाता है, ट्वेल्व हंड्रेड निट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, four zero two P P I पर बेस्ड है। तो ये इन दोनों के हो जाते हैं display. अगर मैं इनमें से कोई एक display चूज़ करने की बात करूँ या फिर बात करूँ कि display कौन सा अच्छा रहेगा, विनर कौन सा फ़ोन है, तो Redmi Note 13 Pro Plus जो है वो display में विनर है, नंबर वन display हम इसका कह सकते हैं जो कि Redmi Note 13 Pro Plus में है। बात करूं अगर मैं यहाँ पर कैमरा की, तो देखिए कैमरा में जो मिलता है वो दो सौ एम बी में आपको मिल जाता है। मतलब Redmi Note 13 Pro Plus में जो मेन मेन कैमरा है वो टू हंड्रेड एम बी में मिल जाता है। एट एम बी में आपको सेकेंडरी कैमरा मिल जाता है और टू एम बी में थर्ड कैमरा मिल जाता है। ट्रिपल रेयर सेटअप पूरे होते हैं इस तरह से। Moto Edge 40 की अगर मैं बात करूँ तो इसमें डुअल रेयर का सेटअप मिलता है, जिसमें फिफ्टी एम बी में आपको मेन कैमरा मिल जाता है और थर्टीन एम बी में आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल जाता है। तो ये डुअल रेयर सेटअप पूरे हो जाते हैं। फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग आप दोनों ही फ़ोन से कर सकते हैं। वॉइस का सपोर्ट भी आपको दोनों में ही मिल जाएगा। और फ्रंट कैमरा जो है वो सिक्सटीन एम पी का दिया है Redmi Note 13 Pro Plus में, जबकि Moto Edge 40 में जो दिया है थर्टी टू एम पी में। बात करूँ इनमें से कोई एक कैमरा चूज़ करने की या फिर कहूँ कि कैमरा में कौन सा फ़ोन अच्छा है, तो देखिए कैमरा में अगर मैं बात करूँ तो Redmi Note 13 Pro Plus जो है वो बहुत ही अच्छा कैमरा यहाँ पर हम कह सकते हैं, विनर है कैमरा में Moto Edge 40 New के कंपैरिजन में। बाकी आप Moto Edge 40 भी बाय कर सकते हैं क्योंकि इसमें भी कैमरा अच्छा खासा है, लेकिन जो Redmi Note 13 Pro Plus है वो यहाँ पर विनर है। बात करूँ अगर मैं फ्रंट कैमरा की, तो देखिए फ्रंट कैमरा जो है वो Moto Edge 40 का थोड़ा ज़्यादा अच्छा है Redmi Note 13 Pro Plus के कंपैरिजन में। बात करूं अगर मैं यहाँ पर देखिए चिपसेट की, तो चिपसेट में जो मिलता है वो MediaTek Dimensity 7200 Ultra मिलता है, फोर एन एम पर बेस्ड है Redmi Note 13 Pro Plus में। जबकि Moto Edge 40 की मैं बात करूं तो इसमें आपको जो मिलता है वो MediaTek Dimensity 8020 मिलता है, जो कि सिक्स एन एम पर बेस्ड है। तो भाई जो चिपसेट हैं वो दोनों ही अच्छे हैं और दोनों से ही आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं, राइट। और बात करूं अगर मैं यहाँ पर Battery की, तो Battery जो है वो पाँच हज़ार एम एच का आपको मिलता है। वन ट्वेंटी वाट की फास्ट चार्जिंग आपको Redmi Note 13 Pro Plus के साथ मिलेगी, जबकि Moto Edge 40 की बात करें तो उसमें सिक्सटी एट वाट की फास्ट चार्जिंग दी गई है। वो फोर्टी फोर हंड्रेड एम एच की Battery आपको मिल जाती है Moto Edge 40 में, जो कि सिक्सटी एट वाट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। तो ये हो जाता है Moto Edge 40 का Battery. तो इन दोनों में से अगर मैं Battery की बात करूं तो देखिए battery Redmi Note 13 Pro Plus में बहुत ही अच्छा है, विनर है Battery में। और सबसे पहली बात तो ये फास्ट भी चार्ज कर देता है बहुत ही ज़्यादा।
और I P sixty eight की आपको यहाँ पर रेटिंग भी मिल जाती है, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये रहेगा। तो redmi note 13 pro plus जो है वो आज के वीडियो का विनर है। बाकी आप बताइए इन दोनों में से कौन सा फ़ोन आपको अच्छा लगता है, कौन सा फ़ोन आपको बाय करना है। मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.